हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आज एक कस्टमर आया और बोला ये Ceiling Fan है। एक कस्टमर आके बोला कि सर ये चलते चलते उल्टा चलने लगा। तो आज देखते हैं कि उल्टा चलता है या सीधा चलता है। और ये दो ही कारणों से ही उल्टा चलता है। आगे वीडियो देखते रहिए, आपको बताते हैं कौन-कौन से कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहले स्टैंड में लगाएं मोटर को। अब सीरीज लैंप से इसे टेस्ट करते हैं, देखते हैं ये उल्टा चल रहा है या सीधा। ये उल्टा ही चल रहा है दोस्तों। हो सकता है कहीं कस्टमर कनेक्शन को हेरा फेरी कर दिया हो, उल्टा सीधा कर दिया हो। तो कनेक्शन हम थोड़ा सा उल्टा करेंगे, इसको ठीक करेंगे कनेक्शन को। तो ये ब्लैक जो कॉमन बनाए हैं इस ब्लैक से अटैच कर देंगे। ये वाले को, ये रेड और ब्लैक को कॉमन बना दिए और ये ब्लैक इसमें लगा दिए। अब देखते हैं कि सीधा चल पाता है या नहीं। तो सीरीज लैंप ऑन किए, अब देखते हैं। फिर भी दोस्तों उल्टा ही चल रहा है पंखा, मतलब इसमें कनेक्शन का दिक्कत नहीं है, कनेक्शन से कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये पहला कारण था कि कनेक्शन से उल्टा हो जाता है। और दूसरा कारण में होता क्या है दोस्तों, मैंने वाइंडिंग किए थे तो नया ये capacitor लगाए थे, नया capacitor ही डाले थे, ढाई एम एफ डी का है। तो मैं अब दूसरा ढाई एम एफ डी का नया लगाने जा रहा हूँ, जिससे देखते हैं कि सही चल पाता है या नहीं। क्या है कि कनेक्शन भी उल्टा करके देख लिए, उल्टा सीधा करके देख लिए, तब पर भी ये सीधा नहीं चल पाया। तो मेरे पास अभी ढाई का कंडेंसर है नया, इसमें लगा के देख रहे हैं क्या चल पाता है या नहीं। इस ब्लैक वाले को इधर कर देते हैं। अब इसे चालू करके देखते हैं।
ये उल्टा फिर भी चल रहा है। अब एक बार कनेक्शन उल्टा किए थे हमने, तो इसको सीधा कर दे रहे हैं कनेक्शन को। तो देखिए ये ब्लैक वाले को चेंज किए थे ना, तो ये ब्लैक वाले को फिर से उसी में जोड़ दे रहे हैं। इसमें जोड़ दिए तो ये हो गया कॉमन, और ये ब्लैक वाले को कंडेंसर में जोड़ दे रहे हैं। अब देख रहे हैं कि चलता है या नहीं। ये ब्लैक थोड़ा सा साइड कर दे रहे हैं क्योंकि कॉमन रनिंग पे है रेड रेड और स्टार्टिंग पे है ब्लैक। देखिए दोस्तों क्या कारण था यहाँ पे। अब देखिए सीधा चल रहा है फैन, देखते रहिए। अब थोड़ा सा रोक दे रहे हैं, फिर आपको दिखा रहे हैं कि सीधा चल रहा है। देखिए देखिए सीधा हो गया, ये पंखा ठीक हो गया। क्या होता है कि कंडेंसर जो है ना, capacitor, ये शॉर्ट हो जाता है, इसी के कारण पंखा जो है उल्टा चलने लगता है, capacitor शॉर्ट होने के कारण। Capacitor शॉर्ट हो गया था इसीलिए उल्टा चल रहा था। अब दोस्तों दिखाते हैं इसको। मान लीजिए कनेक्शन करने में अगर कोई भाइयों से दिक्कत हो जाए तो सीधा और उल्टा कैसे हो जाता है। तो इसे मान लीजिए अभी तक तो इसे हम कर रहे थे कॉमन वाले को ब्लैक वाले से ही, अब रेड वाले को चेंज कर देते हैं। देखिए ये रेड है, अब ये रेड को कॉमन बना लेते हैं रेड ब्लैक से। अब देखिए क्या होता है। देखिए अब फैन उल्टा चलने लगा, तो ये कनेक्शन गलती होने के कारण भी फैन उल्टा चलता है। और आपको फिर दिखा रहे हैं इसका कनेक्शन सही करके। तो ये जो है रेड वाला रनिंग वायर और ये रनिंग वायर, तो ये वाला रनिंग वायर को कॉमन बना दे रहे हैं स्टार्टिंग जोड़ करके, और ये रनिंग को रनिंग ही रहने दे रहे हैं जिस पे कंडेंसर जोड़ा हुआ है capacitor. अब सीधा करके चला रहे हैं। देखिए दोस्तों, अब देखिए फिर से सीधा चलने लगा ये। ये फैन ओके था और कस्टमर का कहना था कि लाइन चल, लाइन दिए थोड़ा देर चला, उसके बाद बैक मार के बैक चलने लगा। और जो पुराना कंडेंसर था, पुराना नहीं वो भी दस दिन पहले लगाए थे, वाइंडिंग करके दिए थे ये वाला, ये शॉर्ट हो जाने के कारण, ये शॉर्ट हो जाने के कारण नहीं चल पाया, उल्टा चला रहा था शॉर्ट होने के कारण ही।
अब देखिए सीधा चल रहा है फैन, अब कोई तरह का दिक्कत नहीं है। पहले उल्टा चलता था और कनेक्शन में तो आप जानते ही हैं, कनेक्शन को उल्टा करेंगे तो उल्टा चलने लगेगा, लेकिन कंडेंसर भी शॉर्ट होने से उल्टा चलता है। तो कंडेंसर शॉर्ट होने के चांस में क्या रहता है कि चलते चलते फैन एक बार बैक मारेगा, उसके बाद ही आपको लगातार उल्टा चलता रहेगा, सीधा नहीं चलेगा। कनेक्शन उल्टा हो गया तो आपको सीधा नहीं चलेगा बल्कि उल्टा चलेगा। जैसे अभी उल्टा चल, सीधा चल रहा है, वो कंडेंसर शॉर्ट था इसके कारण उल्टा चल रहा था, ये कंडेंसर नया लगा है तो सीधा चल रहा है। अब मान लीजिए इसको क्या करेंगे, अगर फिर से उल्टा चलवाना हो तो वो कंडेंसर नहीं, यही कंडेंसर को थोड़ा सा वाइंडिंग को हेरा फेरी, ये जो है लूप वायर कनेक्शन में हेरा फेरी कर देते हैं। देखिए ये वाले को ऐसे और ये वाले को ऐसे कर दिए और कुछ करना नहीं है। अब देखिए क्या होता है, ये फैन उल्टा घूमने लगेगा। देखें दोस्तों उल्टा घूम रहा है। यही होता है कनेक्शन करने में कई भाइयों को, मिस्त्री भाइयों को दिक्कत होता है, जो नए नए होते हैं उनको बहुत दिक्कत होता है इसमें। हम लोग भी झेले हुए हैं, ऐसा बात नहीं है जब नहीं जानते थे तो। अब देखिए फिर से सीधा कर दिए वायर को तो सीधा चलने लगा, अब सीधा चलेगा। देखिए ये सीधा चल रहा है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।